में फ्रेंज स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्स्राइब कर लेना और बेल के बटन को भी दबा देना ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे पावर प्ले ये एक ठ्रिलर मूवी है जो इसी साल 2021 में रिलीज हुई है जिसे डिर्यक किया था वीजेई कुमार कॉंडा ने मूवी में नज़र आये थे राच तरुन, हैमन इंगल, शमा करीम और कोटा सरी निवाशन राओ तो चलिए मूवी को एक्स्प्लेंड करते हैं रहे है इंस्पेक्टर करीम जो की एक करप्ट इंस्पेक्टर है, वहाँ उस गाड़ी में से उस आदमी का आधारकाड मिलता है और उस आदमी का mobile भी मिलता है करीम उसके finger से उसके mobile को खोलता है उस आदमी के mobile में code word के द्वारा drugs को शहर में पहुचाने के बारे में लिखा था जिसको इंस्पेक्टर करीम समझ जाता है उस drugs dealer के mobile में वो DGP के बेटे का भी नाम देखता है मतलब के उस drugs dealer और DGP के बेटे में कुछ connection है और ये बात वो DGP को बताता है और DGP करीम को mobile चुपाने को और मामला रफादफा करने को कहता है और इंस्पेक्टर करीम केस को दूसरी और डायवर्ट कर देता है और सीन यहीं कट होता है और ये है वीजे जो group exam की तयारी कर रहा है जो अपने माबाब के साथ रहता है वीजे के पापा अब voluntary retirement लेकर अब गर रहना चाहते है वीजे एक लड़की से प्यार करता है जिसका नाम है किर्थी तो वीजे के पापा केर्थी के पापा से मिलके उनके साधी fix करवा देते है तो वीजे और केर्थी पब में party का प्लान बनाते है वहीं shopping करते वक्त वीजे एक औरत को बचाता है जहां एक ट्रक के साथ उसका accident होने ही वाला था कि वीजे उसे खीच लेता है उसका नाम स्वाती है जो अपने बच्चे के साथ वहां आई थी दूसरी और bank का एक आदमी दूसरे आदमी से पैसे वापस मांगता है जो पैसे उसे ATM में डालने थे वो पैसे उसने दूसरे आदमी को उधार दिये थे आगे वो बताता है कि उसके पास दो गंटे है दो गंटे बाद bank और सबको पता चल जाएगा कि उसने वो पैसे ATM में डाले ही नहीं दो गंटे के अंदर वो उसे पैसे वापस दे दे अब वो आदमी सोचता है कि दो गंटे के अंदर पैसो का इंदिजाम कहां से करे तो उसका दोस्त उसे आइडिया देता है कि क्यों न हम उस ATM में चोरी करें अभी उस ATM में 10 लाख रुपिय है लेकिन चोरी के बाद वो केस 50 लाख का बनेगा तो चोरी करने के लिए वो बीहर गेंग के एक आदमी को काम देते है तब ही वो आदमी पैसे में अरेंच कर लेता है और वो बीहर गेंग वाले आदमी को चोरी करने से मना कर देता है और पैसे ATM में बर देता है अब विजय उसी ATM में से पैसे निकालने वहाँ पहुंचता है वहाँ उस ATM में एक लड़का और एक लड़की निकलते है और सिक्यूरिटी गार को पैसे देकर वहाँ से चले जाते है विजय उस ATM में से पैसे निकालता है तब वो सिक्यूरिटी गाड किसी करीम से गाड़ी की बात कर रहा था विजय वो सुन लेता है और बहार निकल कर वो कीर्टी और अपने दोस्तों को पब में बुलाता है और उस PAB के बाध्रूम में जब वीजय और किर्थी अकेले थे तब वहाँ के गार उनको पकड़ कर ले आते हैं और उनको मैनेजर के पास ले आते हैं मैनेजर वीजय को बताता है कि वीजय ने उसे 2,000 रुप्य के नकली नोट दिया है लेकिन वीजे उसे कहता है कि उसने वो पैसे अभी अभी ATM से निकाले है तब ही वहाँ इंस्पेक्टर करिम पहुँच जाता है और वीजे और किर्ती को हिरासत मेलेकर पुलिस टेशन लाता है और वहाँ वो किर्ती के साथ बत्तमीजी करता है किर्ती के पापा बेल ओर्डर लाके किर्ती को छुडा लेते है और वो वीजे को भी छोड़ने को कहता है लेकिन गरिम बताता है कि कल प्रेस के सामने प्रेस रिपोर्ट के बाद वो उसे छोल देंगे दूसरे दिन प्रेस के सामने वीजय पे नकली पैसे बनाने का आरोप लगाया जाता है और उस प्रेस नोट के वाइरल होते ही वीजय की कैरियर खतम हो जाती है लोग उनके गर से पैसे लेने से भी कत्राते हैं कि शायद कहीं वो नकली न हो किर्थी भी न चाते हुए वीजय से ब्रेक अप कर लेती है और उसे वो वीडियो बेचती है जिसमें पुलिस ने उस पे जुठा आरोप लगाया था मोवी में एक और केरेक्टर की एंट्री होती है ये है प्राइम मिनिस्टर जोहर रेडी जो अपने मंत्रियों के सामने ये एलान कर देते हैं कि अगले इलेक्शन में उनकी बेटी इलेक्शन लड़ेगी और मिनिस्टर बनेगी विजई को हर रोच पुलिस टेशन आके साइन करना पड़ता है तो एक पुलिस इंस्पेक्टर उसे बताता है कि तुम सांती से सोचो उस राथ आकिर हुआ क्या था शायद तुमें कोई क्लू मिल जाए विजई वापस उसी ATM आता है और सोचता है वहाँ वो ATM के अंदर जाके भी देखता है लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता तबी उसकी नजर CCTV कैमेरास पे पलती है जो कि पासी में एक कार डिलर ने लगवाया था विजई वहाँ जाकर उनसे उनस राथ की फुटेज मांगता है अब वो कार कम्पनी दो पार्टनरों की थी राजू और बोकार तो राजू उन्हें जूट बोलकर बगा देता है कि कैमेरा काम नहीं करते विजई वापस ATM आके सिक्यूरिटी गार्ड से उस राथ जो सिक्यूरिटी गार्ड ड्यूटी पे था उसके बारे में पूछता है तो वो बताता है कि वो यहां नया है शायद उसे मैन ब्रांच में से उस गार का पता और CCTV फुटेज दोनों मिल जाएगी तो विजई CCTV फुटेज के लिए रोज बैंक मैनेजर से मिलने आता है लेकिन मैनेजर उसे बहाना बना कर नहीं मिलता और ये बात जोहर रेडी के दामाद अजई को पता चलती है कि कोई आदमी CCTV फुटेज के लिए रोज बैंक के चक्कर लगाता है तो अजई फॉन करके बैंक मैनेजर को ये मामला जल्द ही निप्टाने को कहता है अब ये बैंक मैनेजर को भी पता था कि विजई ने उसके ही ATM से पैसे निकाले थे और वो नकली थे तो बैंक मैनेजर उस आदमी को फॉन करके बताता है कि तुमने जो ATM में पैसे डाले थे उनमें से कुछ नोट नकली थे तो वो आदमी दूसरे आदमी को इसके बारे में पूछता है तो वो बताता है कि उसमें से 20% नौट नकली थे और उसे उसका पैसा जल्द ही वापस चाहिए वो देखता है कि उसके नकली पैसों का इलजाम किसी और आदमी पे लगा दिया गया है विजे के पापा जहां वॉलेंटरी डिटार्मेंट लेके नौकरी छोल दे थी अब विजे का केरियर तो बरबात हो गया और ये बात विजे के पापा विजे को बताता है कि किसी ने उसका एकसिडन जान बूच कर किया है अस्पताल का बिल किरती ने दिया था तो विजे किरती को उसके पैसे वापस दे देते है बैंक में विजे की मुलाकात स्वाती से होती है वहाँ स्वाती वीजे को बताती है कि उनके पती रवी गुजर गए है वो दोरों बात ही कर रहे थी कि बैंक मेनेजर वहाँ से चुपके से निकल जाता है स्वाती के बताने पर वीजे उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो बाग जाता है विजय को एक डिटेक्टिव मिलता है जो उसे मदद करता है और दोनों वापस उसी ATM वापस पहुँच जाते हैं और कच्रे में उस रात की ATM की रिसिप दूनते हैं विजय को याद आता है कि उस रात वो सिक्यूरिटी गार किसी करीम से गारी की बात कर रहा था तो दोनों करीम को डून लेते हैं और उस सिक्यूरिटी गार का मुबाइल नमबर और एड्रस ले लेते हैं विजे जब उस security guard के गर phone करता है तो उसे पता चलता है कि एक लोरी के टकर मालने की वज़े से उस security वाले आदमी की मौत हो गई है। जब विजे उसके गर उसकी पतनी से मिलने पहुँचता है तो उसका policy बताता है कि उसको उनके रिस्तेदार यहां से ले गए है। विजे उससे बताता है कि अभी थोड़ी देर पहले ही उसने उनसे बात की है जब वो वापस phone लगाता है तो mobile switch off था। तब उसे याद आता है कि उस रात उस ATM से निकले लड़का लड़की ने एक cap book करवाई थी और उसमें गए थे। जिसमें से 500 रुपिय सिक्यूरिटी गार्ड को और 2000 रुपिय उस लड़की को दिये थे। विजे उससे उस लड़की का नमबर लेके उसे मिलता है क्योंकि उसी ने ATM से पैसे निकल कर उस लड़की को दिये थे। मारने आया है विजे चाला किसे उस लड़ी ड्राइवर को पकल लेता है और उसे पूछता है कि उसे किसने यहां बेजा तब उस ड्राइवर की मूबाइल में एक फॉन आता है वह फॉन तो कट जाता है लेकिन उसमें वीजे की फोटो और लोकेशन उस लड़ी ड्राइवर रेटी की बेटी है और अब मिनिस्टर है वो अपने मिनिस्टर पत का फाइदा उठा के अपने आदमियों का काम करवाती है जब वो गारी में जा रही थी तब ही उसके मोबाइल में एक वीडियो मैसे जाता है और वो चौक जाती है और वो सीधा उसके पती अजय को वो वीड निकालने को कहता है और करीम उस मोबाइल को ट्रेस करने लगता है और उन्हें वो आदमी मिल जाता है जिसका वो मोबाइल था लेकिन वो आदमी बताता है कि उसका मोबाइल खो गया है और उसने पुरी स्टेशन में रिपोर्ट भी लिखवाई है मोबाइल को ट्रेस करते हु उस बैंक मैनेजर को उसके घर में पकल लेते हैं तो वो बैंक मैनेजर विजय को बताता है कि उसके पास उस रात की वीडियो नहीं है और जिसके पास उस रात की वीडियो है अगर वो उसका नाम बता देगा तो वो उसे मार डालेगा तबी उस बैंक मैनेजर की बीबी जो के पुलिस इंस्पेक्टर थी वो वहां आ जाती है और वीजे और उसके दोस्त जुट बोलकर वहां से बच निकलती है अब वीजे उस कार डिलर के वहां जाता है और उस वक्त राजू और बोकाल वहां नहीं थे तो उनका नौकर चिनना उनसे पैसे लेकर उनको CCTV फूटेज दे प्लास्टिक गलव्स में डाल कर वहां चुपा देता है बाद में वीजे उस मुबाइल को निकाल लेता है राजू और बोकाल को किडनेप करके अजय के सामने लाया जाता है और अजय उन दोनों से वीडियो के बारे में पूछता है दूसरी और वीजय चिनना से बात करके उसके मालक का नमबल लेके सीधा अजय से बात करता है और अजय को बताता है कि वहीं किटनेपर है और उसके पास वीडियो है तो अजै राजू को मार देता है और बोपाल सच बता देता है कि उसी ने वो वीडियो पूर्णा को बेजा था और बलेक्मेल करके पैसे मांगे थे और उसको वो वीडियो पूर्णा के P.A. ने दिया था जिससे वो दोनों पैसे कमा सके अजय के आदमी राजू की शौप पे जाके वो वीडियो डूनते है लेकिन वो वीडियो उन्हें नहीं मिलता तो अजय एक चाल चलता है वो अपने आदमियों को बोपल के उसकी शौप के सामने छोड़ने को कहता है जिसके पास भी वो वीडियो है वो बोपल को मिलने आएगा तो वो उसको मार के वो वीडियो चीन लेना और बोपल को उसकी शौप के सामने छोड़ा जाता है उसका नौकर चीनना बोपल को देखकर उससे मिलने जाता है वीजय उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन फिर भी वो चला जाता है और दूर खड़े अजय के आदमी उसे गोली मार कर मार देते हैं और उससे वो वीडियो डूनते है लेकिन वो उन्हें नहीं मिलती तब तक वीजय बोपाल को लेके बाग जाता है वोकाल के मूबाइल में गैलरी लोक था जिसकी वज़े से वीजय वो वीडियो देख नहीं पाया था वोकाल उसे गैलरी खुलके वो वीडियो दिखाता है और वो वीडियो देखके वीजय चौक जाता है अजय पुर्णा को बता देता है कि वो वीडियो उसी के पिये ने उस साथ खुस थे उनके जीवन में उनके बैटे के आने से खुशी दुगनी हो गई रवी स्कूल में ट्रेनर की नौकरी करता था जब रवी देखता है कि स्कूल में कोई फैसिलिटी नहीं थी जो सपोर्ट को सपोर्ट कर सके तो वो इसके लिए बात करने मिनिस्टर से मिला मिنि जब रवी पूर्णा के गर में अकेले थे तभी वहां स्वाती आ जाती है और श्वाती को दरवाजे पे देखकर रवी पूर्णा को धक्के मार के वहां से निकाल देता है और श्वाती को पूर्णा की बनक भी नहीं लगने देता लेकिन पूर्णा रवी की ऐसे बरताव से गुसा हो जाती है दूसरे दिन जब रवी पूर्णा से मिलने पहुचता है तो पूर्णा रवी को श्वाती और उसके बच्चे को मारने का सुजाओ देती है जिससे रवी गुसा हो जाता है क्योंकि वो अपनी पतनी स्वाती से बहुत प्यार करता था लेकिन फिर भी पूर् येने पैसे निकाले थे रवी को मारते हुए उस ATM का सिक्यूरिटी गार्ड पुर्णा को देख लेता है तो पुर्णा उसे भी मार देती है और वहां लगे CCTV की सारे फुटेट डिलिट करवा देती है और उसी वक्त वो नकली पैसो वाला कांड भी हुआ था आगे पुर्णा अपने पिता जी को बताती है कि उसने अजय को रवी और उसकी सारी बाते बता दे थी आगे अजय बता था था तो रवी का केस दब जाता तो करीम को वहां बुलाया जाता है और करीम उन्हें बताता है कि उस दिन शहर में ड्रक जाने वाला था और उसमें DGP का बेटा भी इन्वल्ट था तो वो केस डाइवड करने के लिए उसने वो जाली नोटो वाला केस उचाला और करिम उनको विजय की फोटो देता है जो उस वीडियो के पीछे पड़ा था पुर्णा ने रवी को मार डाला वहीं इस वीडियो में था विजय स्वाती से रवी का मोबाइल लेके किरृति को फॉन करता है क्योंकि उसने उसका और भोकौल का मोबाइल ट्रेस होने के डर से स्वीच उफ कर दिया था विजई जब किर्थी को फॉन करता है तो किर्थी के घर पहले से ही गुन्डे थे तो वो वीजे को पुर्णा से बात करने को कहते है और मोबाइल से conference call करके पुर्णा से बात करवाते है पुर्णा बोकाल से कहती है कि तुम्हें तुम्हारी family बचानी है तो अपना location बता दो तो वो location बताने ही वाला था कि विजे उससे mobile छीन लेता है और उन दोनों में हाथापाई होती है उन दोनों की लड़ाई में श्वाती बोकाल का mobile ले लेती है बोकाल विजे को कमरे में बंद करके श्वाती से उसका mobile छीन लेता है और मुबाइल चालू करके पूर्णा को उसकी लोकेशन बता देता है और पूर्णा के आदमे श्वाती के गर पहुँच जाते है विजय अपने दोस्तों को फॉन करके 5-6 एंब्यूलन्स मंगवाता है और गैस सिलिंडर ओन करके बाहर आता है तबी उनके दोस्त भी एंब्यूलन्स लेके वहाँ पहुच जाते हैं वो लोग एंब्यूलन्स में चड़ी रहे थे तबी गुंडे स्वाती पे गोली चलाते हैं और स्वाती की वहीं मौत हो जाती है अब विजय छे एंब्यूलन्स लेके जा रहे थे और गुंडे उनका पीछा कर रहे थे लेकिन वीजई एंबिलन्स को अलग-अलग गुमा कर उनको चक्मा दे देते है पुर्णा जब बोपाल का मोगाल देखती है तो उसमें वो मेमरी कार्ट था ही नहीं जिसमें वो वीडियो था अजई वीजई को फोन करके बताता है कि उसको वो मेमरी कार वापस दे दे और शांती से अपनी जिन्दगी जिये अब वीजई को तो मेमरी कार के बारे में कुछ भी पता नहीं था लेकिन फिर भी वो मना कर देता है पूरना अब टेंशन में थी क्योंकि वो वीडियो सामने आने से उसका पूरा करियर खतम हो जाएगा तबी वीजई को इंस्पेक्टर का फॉन आता है कि आज तुम साइन करने आये नहीं तो वीजई स्वादी के बच्चे को लेकर पुलिस टेशन पहुँचता है वीजई जब साइन कर रहा था तब वहां करीम उस पे गंतान देता है लेकिन वीजई उससे गंचीन लेता है और उन सब को जेल में बन कर देता है और पुलिस टेशन भी अंदर से बन कर देता है और फेस्बुक पे लाइव आता है और सब को बताता है कि दूसरे केस को डाइवर्ट करने के लिए उसे फसाया गया है करीम अजय को बताता है कि विजय लाइव आके सब को सच्चाई बता रहा है और सब मीडिया भी पुलिस टेशन के बाहर पहुँच चुकी थी सबी लोग विजय को टीवी पे और मुबाइल पे लाइव देख रहे थे उसी पुलिस टेशन के बाहर पूर्णा और अजय भी पहुँच जाते है लेकिन मीडिया के वहां होते वो कुछ नहीं कर सकते थे टीवी पे सबी लोग विजय से पूछ रहे थे कि अगर वो सच्चा है तो उन्हें वो वीडियो दिखाए अब विजय के पास तो कोई वीडियो था ही नहीं इंस्पेक्टर करिम स्वाती के बच्चे को बहला फुसला कर अपने पास बुलाता है और उसे पकड़ लेता है वीजय उस बच्चे को छुडाने की कोशिश करता है उनकी हाथा पाई में उस बच्चे की जेब फट जाती है और उसमें से मेमरी कार गिर जाता है और वो memory card विजई करिम से छीन लेता है ये वही memory card है जिसमें रवी के खुन का वीडियो था पोकाल से वो mobile छीनने के बाद स्वाती ने वो memory card निकाल कर अपने बच्चे की जेब में रख दिया था अजय अपने आदमियों को patrol से police station जनाले को कहता है लेकिन तब तक विजई ने वो video upload कर लिया था और पूर्णा का career खतम हो चुका था पूर्णा अपने पती अजय के साथ आत्महत्या करना चाहती थी लेकिन end मौके पर अजय पीछे हट जाता है और पूर्णा की मौत हो जाती है और अजय बच जाता है अजय अपने आदमियों को phone करके police station और श्वाती के घर से वापस बूला लेता है विजय अपनी सच्चाई साबित करके police station के बाहर आता है करप police inspector करीम को suspend किया जाता है और उस आदमी को भी गिरफ्तर किया जाता है जिसने ATM में नकली पैसे डाले थे बैंक मेनेजर को भी गिरफ्तर किया जाता है विजय पे लगे सारे इलजाम हटा दिये जाते है और उसे नौकरी मिल जाती है और वो स्वादी के बच्चे को गोर ले लेता है और किरती से शादी कर लेता है और मूवी खतम आपको ये मूवी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना वीडियो को लाइक और शेयर करना मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई टेक केर